जम्मू-कश्मीर के डोडा में आतंकियों सेना के बीच दो बार गोलीबारी। कल यहीं कैप्टन समेत पाँच जवान शहीद हुए थे। तीसरे दिन भी सर्च ऑपरेशन जारी। जम्मू-कश्मीर के डोडा ज़िले के डेसा इलाके में मंगलवार 16 जुलाई को देर रात दो बार आतंकियों और सेना के जवानों के बीच गोलीबारी हुई। आर्मी के अधिकारियों ने बताया कि सर्च ऑपरेशन के दौरान मंगलवार देर रात दस बजकर पैंतालीस मिनट डेसा फॉरेस्ट बेल्ट के कलाम भाटा में गोलीबारी हुई। इसके बाद रात दो बजे पचान भाटा इलाके में फायरिंग हुई। दरअसल 15 जुलाई को सेना और पुलिस को इलाके में आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी। इसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया, जहाँ आतंकियों ने जवानों पर फायरिंग की और भाग निकले। वे घना जंगल होने की वजह से बच निकले। 15 जुलाई को ही रात नौ बजे उन्होंने फिर गोलाबारी की। इसमें कैप्टन समेत चार जवान शहीद हुए। एक पुलिसकर्मी की भी मौत हुई थी। कुल पाँच लोगों की जान गई। इसके बाद राष्ट्रीय राइफल और जम्मू कश्मीर पुलिस सर्च ऑपरेशन और तेज कर दिया। इसी दौरान कल, यानी 16 जुलाई को देर रात आतंकियों जवानों के बीच दो बार फिर गोलाबारी हुई। दोनों बार की फायरिंग में किसी तरह के नुकसान की जानकारी नहीं आई है। आज 17 जुलाई को तीसरे दिन भी इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। ड्रोन और हेलीकॉप्टर की मदद से आतंकियों को ढूँढने की कोशिश की जा रही है। शहीद हुए राष्ट्रीय राइफल्स के जवानों में कैप्टन ब्रजेश थापा, पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग के और सिपाही ब्रजेंद्र, सिपाही अजय राजस्थान के झुंझुनू के रहने वाले थे। नायक डी राजेश की जानकारी सामने नहीं आई है। कैप्टन ब्रजेश थापा 27 वर्ष का जन्म 15 जनवरी को आर्मी डे के दिन हुआ। उनकी माँ नीलिमा ने बताया कि आखिरी बार रविवार 14 जुलाई को बेटे से बात हुई थी। उन्होंने कहा कि मुझे अपने बेटे के बलिदान पर गर्व है। अगर हम अपने बेटे को सीमा पर नहीं भेजेंगे तो देश के लिए कौन लड़ेगा। कैप्टन ब्रजेश के पिता कर्नल भुवनेश थापा सेवानिवृत्त बोले, जब मुझे बताया गया कि वो अब नहीं रहा तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ। वो मेरी सेना की ड्रेस पहनकर घूमता था। इंजीनियरिंग करने के बाद भी वो सेना में जाना चाहता था। उसने एक बार में ही परीक्षा पास कर ली और सेना में भर्ती हो गया। मुझे गर्व है कि मेरे बेटे ने देश और देश की सुरक्षा के लिए कुछ किया है। दुख की बात यह है कि हम उससे दोबारा नहीं मिल पाएँगे। अन्यथा मुझे खुशी है कि उसने अपने देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। रात 11 बजे हमें उसकी खबर मिली। मैं भी फौजी रहा हूँ। जंगल में आतंकियों को देख पाना बड़ा मुश्किल होता है। जंगल बहुत घने होते हैं। सिपाही अजय सिंह नरूका, उम्र 26 वर्ष, का अंतिम संस्कार आज भैंसावता कलां झुंझुनू में होगा। अजय के पिता कमल सिंह नरूका भी सेना में हवलदार रह चुके हैं। कमल सिंह 2015 में रिटायर हुए थे। शहीद अजय सिंह नरूका की शादी 21 नवंबर 2021 को शालू कंवर, उम्र 24 वर्ष से हुई थी।